Hello everyone, welcome to Taste of India. आज की रेसिपी आलू और Parwal की बिना प्याज और लहसुन की सब्जी की है। सावन में, नवरात्रों में, कोई भी व्रत त्योहार में लोग प्याज और लहसुन नहीं खाना चाहते और सिंपल पर टेस्टी सब्जी सभी खाना चाहते हैं। ऐसे में बिना काजू और बाहर की क्रीम के, बिना ज़्यादा ताम झाम के घर पर ही सिंपल और आसान तरीके से रेसिपी शेयर करूंगी। इसमें सब्जी चटपटी और ग्रेवी गाढ़ी तैयार होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस सब्जी को प्रिपेयर करने के लिए Parwal के दोनों साइड को कट करके हटाएं और चाकू से स्क्रेप कर लें। ग्रीन वाले पार्ट को पूरी तरीके से ना छीलें। और धोने के बाद इसे कट करने में एक चीज़ का ध्यान रखना है कि साइड से ऐसे हल्का चीरा लगाना है और दूसरी साइड से पीसेस को अलग कर लें। फिर बीच से भी छोटे पीसेस में कट कर लें। इससे ग्रेवी Parwal में अच्छी तरीके से अंदर तक जाती है। ऐसे ही सभी Parwal को प्रिपेयर करके रखें। फिर एक कढ़ाई को आंच पर चढ़ाएं और इसमें तीन से चार चम्मच छोटी चम्मच से तेल डालें। तेल गर्म हो जाए तो पीसेस में कट किए हुए Parwal डालें और Parwal के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक डाल दें। Parwal को दोनों साइड से पलटते हुए फ्राई करें, जिससे सारे पीसेस अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई हो जाए। पलटते हुए जब फ्राई करते हैं तो इस तरीके का प्यारा सा कलर आता है जो Parwal के टेस्ट को बढ़ाता है। आंच को बंद करें और साइड से थोड़ा रुकते हुए Parwal को निकालें, जिससे एक्स्ट्रा जो भी तेल होगा वो निकल जाएगा। Parwal को मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें, जिससे ऐसा कलर आए पर ये जले नहीं। इसे साइड में रख दें। वापस से आंच को ऑन करें और जो तेल बचा हुआ है उसी में आलूओं को भी फ्राई करेंगे। ये उबाल कर, छील कर और छोटे पीसेस में कट किए हुए आलू हैं। जिस साइज़ का Parwal है लगभग उसी साइज़ का आलू को कट करें, जिससे दोनों को पकने में एक समान ही टाइम लगेगा। आलू के अकॉर्डिंग नमक डालें और तेज़ आंच पर ही लगातार से चलाते हुए इसे ऐसा गोल्डन होने तक फ्राई कर लें। चाहे तो आलू और प्याज को एक साथ भी आप फ्राई कर सकते हैं, पर अलग-अलग फ्राई करने से इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। तो आप भी ऐसे ही बनाकर एक बार ट्राई करें। सारे आलूओं को अलग करके रख लें और इस कढ़ाई में छोटी चम्मच से दो चम्मच तेल बढ़ाया है मैंने। तेल गर्म होने पर साबुत जीरा डालकर चटकने दें। फिर आंच धीमी करें और दो सूखी लाल मिर्च दो तेज पत्ते डालें और धीमी आंच पर ही सूखे मसाले डालें, जिससे ये मसाले जलेंगे ही नहीं। Haldi powder, धनिया पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए डाला है मैंने। यहाँ पर तीखी वाली मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है। धीमी आंच पर आधा मिनट फ्राई करें, फिर बेसन डालें, जिससे पकौड़े वगैरह प्रिपेयर करते हैं वही बेसन यहाँ पर एक चम्मच भरकर डालें और लगातार से चलाएं। बस एक मिनट ही फ्राई करें, ज़्यादा नहीं करना है। इस तरीके से झाग आने लगे और गुठलियाँ ख़त्म हो जाएं और सौंधी खुशबू आ रही है तो एक प्यूरी डालनी है। इसमें एक टुकड़ा अदरक का, टमाटर और दो से तीन हरी मिर्च या तो अपनी पसंद के अनुसार डालें। आधा चम्मच साबुत जीरा डालकर ग्राइंड करके प्यूरी तैयार करके रखी थी, इसे डालें और मिक्स कर लें।
इसके बाद टमाटर को पकने के लिए नमक डालें और आंच तेज करके लगातार से चलाएं, जिससे बेसन भी नहीं जलेगा, टमाटर अच्छे से पकेगा और ऐसे तेल रिलीज़ होने लगता है। तेल रिलीज़ होने पर ही तीन से चार चम्मच पानी डालें और इसे वापस से पकने दें। इससे बेसन से इस तरीके से जालियां जैसे बनेंगी, जिससे प्याज की कमी इस करी में नहीं लगेगी। आंच धीमी करके इसे ढक कर पकने दें। ये देखिए, बिल्कुल बेसन में जालियां रेडी हो गई हैं, जो प्याज की कमी को पूरा करेगा और सब्जी में टेस्ट तो इन्हेंस करेगा ही, इसे गाढ़ा भी बनाएगा। टमाटर से स्वाद बढ़ेगा। तो इन सब चीज़ों को आप इस्तेमाल करके एक बार इस सब्जी को बनाकर देखें, सब्जी काफ़ी टेस्टी बनेगी। वापस से तेल रिलीज़ होने पर ज़रूरत के अकॉर्डिंग पानी डालें और उबाल आने पर आलू और परवल जो फ्राई करके रखा था उसे डाल दें।
फिर Garam Masala powder और कसूरी मेथी डालें। धीमी आंच पर ढककर 10 से 12 मिनट इसे पकने दें। ये पक चुका है। इसकी रंगत देखें, कितना सुंदर कलर आया है। अगर आपको पसंद हो तो घर की मलाई एक चम्मच डाल दें और मिक्स कर लें। बिल्कुल शाही सब्जी की तरह सब्जी रेडी होती है, जिसे आप शादियों और पार्टियों में खाते हैं, बिल्कुल वैसी ही करी तैयार हुई है। और देखिए ग्रेवी भी काफ़ी गाढ़ी है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।